जय हिंद दोस्तों, आज का वीडियो में, आज का सेशन में आप लोग का स्वागत है। जैसे कि हम लोग TIRUPATI CARRIAGE REPAIR SHOP का JE departmental question paper solve कर रहे थे, जो कि 24 जनवरी 2024 को कंडक्ट हुआ था। लेटेस्ट क्वेश्चन है, इसमें हम लोग 55 क्वेश्चन तक कर लिए थे। आज 56 नंबर क्वेश्चन से शुरू करेंगे, सॉल्व करने का कोशिश करेंगे। आप लोग भी वीडियो के साथ बने रहिए, बढ़िया से देखें, समझने का कोशिश कीजिए, लास्ट तक देखें ताकि आप लोग बढ़िया से समझ पाएंगे। तो जैसे कि 56 नंबर क्वेश्चन में हम लोग देख रहे हैं, which type of CBC is fitted in LHB coach. LHB coach में ए ए आर एस टाइप का सीबीसी फिट होता है, तो ऑप्शन बी के साथ चलिए। वैसे ही आप लोग का देख सकते हैं कि वागन या गुड्स में, वागन का केस में ये यहीं पर देखिए ई टाइप और एफ टाइप का आप लोग का सीबीसी फिट होता है। इसी हिसाब से लोकोमोटिव में आप लोग का इंजन में ई टाइप का सीबीसी फिट होता है। Tramling is to check, tramling किस, किस चीज़ के लिए करते हैं, क्या चेक करते हैं ट्रामलिंग के माध्यम से? तो ट्रामलिंग जो होता है ये आप लोग का squareness of bogie frame, bogie frame का स्क्वायरनेस को चेक किया जाता है, इसीलिए ही ट्रामलिंग गेज का यूज किया जाता है। तो ऑप्शन सी के साथ चलिए। Wheel defects are measured with, wheel में जो भी आप लोग का पहिया में जो भी डिफेक्ट है उसको मेजर करने के लिए टायर डिफेक्ट गेज या व्हील डिफेक्ट गेज यूज किया जाता है। ऑप्शन ए के साथ चलिए। FIBA in LHB coaches are stands for, यहीं पर आप लोग को फीबा का पूर्ण रूप पूछा है, जिसका कि पूर्ण रूप होता है, फुल फॉर्म होता है failure indication cum brake application. Option B के साथ चलिए। तो एक एलएचबी कोच में आप लोग का फीबा पैनल या फीबा डिवाइस ये दो के संख्या में रहता है दोनों एंड पर। उसी हिसाब से जो इंडिकेटर रहेगा, total indicator, total FIBA indicator ये चार के संख्या में रहेगा।
Maximum speed of ICF design Garib Rath coach, ICF design का जो गरीब रथ कोच है उसका मैक्सिमम स्पीड 130 के एम पी एच। नॉर्मल आप लोग का आईसीएफ, आप लोग का नॉर्मल आईसीएफ कोच का जो स्पीड होता है मैक्सिमम स्पीड 110 के एम पी एच। एल एच बी का 160 के एम पी एच, ये भी आप लोग याद रखिए। I R C A part 4 deals with Indian railway conference association, इसका पूर्ण रूप होता है इंडियन रेलवे कॉन्फ्रेंस एसोसिएशन का पार्ट 4 किसके साथ डीलिंग करता है, ये कोचिंग स्टॉक के साथ डीलिंग करता है। और I R C A part 3, I R C A part 3 ये वागन के वागन स्टॉक के साथ ये रिलेटेड करता है, डील्स करता है। Full name of ACP, ACP का फुल फॉर्म पूछा है, पूर्ण रूप पूछा है, alarm chain pulling, alarm chain pulling option C के साथ चलिए। Codal life of light utilisation category of coaches is dash year, ये देखिए कोडाल लाइफ पूछा है लाइट यूटिलाइजेशन कोचेस के लिए, तो ये होता है आप लोग का 40 ईयर्स। आईसीएफ कोच के लिए कोडाल लाइफ जो होता है 25 ईयर्स, एलएचबी कोच के लिए 35 ईयर्स, ये भी याद रखिए। The capacity of air spring in LSCN coach, capacity पूछ रहा है एयर स्प्रिंग आप लोग का एलएससीएन कोच के लिए, जो LHB second class 3 tier coach होता है, LHB second class sleeper 3 tier coach होता है, इसके लिए आप लोग का पूछा है एयर स्प्रिंग का कैपेसिटी पूछा है 140 टन, ऑप्शन बी के साथ चलिए। The form used for withdrawal of stock non stock item from depot storage, ये देखिए आप लोग का स्टॉक आइटम हो नॉन स्टॉक आइटम हो, आप जो डेली आप लोग का काम कर रहे हैं डिपो से विड्रॉ करने के लिए मटेरियल, आप लोग कौन सा फर्म यूज करते हैं, ये फर्म यूज करते हैं आप लोग का एल एम वन सेवेंटी वन। इसके माध्यम से ही आप लोग डेली आप लोग का रूटीन ड्यूटी में जो आप लोग का मटेरियल इशू करते हैं, विड्रॉ करते हैं, यही फर्म से विड्रॉ करते हैं L M one seventy one. Competent authority to impose penalty और dismissal from service on a railway servant by involving rule 14 three is. ये देखिए आप लोग का <clears throat> यहीं पर पूछ रहा है कि कॉम्पिटेंट अथॉरिटी कौन है, impose penalty of dismissal from service on a railway servant by invoking rule 14, शायद यहाँ 2 होना था, 14 का 2 होना था, जिसके लिए कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है आप लोग का प्रेसिडेंट है, जो कि आप लोग का बिना इंक्वायरी का आप लोग का ड्यूटी से आप लोग को सर्विस से रिमूवल कर सकते हैं, डिसमिसल कर सकते हैं। ये अधिकार राष्ट्रपति जी के पास है, president of India. Option D के साथ चलिए। W S P in the L H B coaches mean, यहीं पर डब्ल्यू एस पी का पूर्ण रूप पूछा है, जो कि व्हील स्लाइड प्रोटेक्शन सिस्टम होता है। Wheel slide protection option B के साथ चलिए। Standard form use for placing a railway servant under suspension, suspension के लिए आप लोग का जो स्टैंडर्ड फॉर्म होता है एस एफ वन होता है। इसी हिसाब से आप लोग का एस एफ सेवन देखिए, ये एस एफ सेवन जो होता है appointment of inquiry officer, appointment of inquiry officer EO. इसी हिसाब से एस एफ फाइव ये होता है आप लोग का major penalty. S F one, S F eleven जो होता है ये माइनर पेनल्टी, ये भी आप लोग याद रखिए। The form used for generating non stock indent, non stock indent generate करने के लिए आप लोग का जो <clears throat> फॉर्म होता है वो क्या होता है, S one three zero two होता है। एस वन थ्री जीरो टू यहीं पर नॉन स्टॉक इंडेंट के लिए होता है। इसी हिसाब से स्टॉक आइटम के लिए जो इंडेंट होता है स्टॉक आइटम के लिए ये होता है आप लोग का एस वन थ्री वन थ्री, ये स्टॉक आइटम के लिए, और नॉन स्टॉक आइटम के लिए S one three zero two form use किया जाता है, ये भी याद रखिए। Wheel base of L H B coaches, L H B coach का व्हील बेस पूछा है two five six zero M M. उसी हिसाब से आप लोग आई सी एफ का देख लीजिए two eight nine six. Vande Bharat train के लिए सत्ताईस सौ एम एम, आप लोग का गुड्स स्टॉक के लिए दो हज़ार एम एम। ये भी बेसिक डाटा सब आप लोग याद रखिए ताकि एग्जाम में गलती ना हो।
Select the missing number from the given series. ये देखिए एक तो सीरीज दिया गया है ग्यारह सोलह इक्कीस तेरह उन्नीस पच्चीस पंद्रह बाईस उनतीस। उसके बाद आप लोग का जो मिसिंग नंबर है उसको आप लोग को यहीं पर फाइंड आउट करना है। उसके बाद आप लोग का ट्वेंटी फाइव है, तो इसमें आप लोग ठीक से अगर देखेंगे तो यहीं पर देख सकते हैं, देखिए ग्यारह सोलह सत्रह, इसमें आप लोग का पाँच का डिफरेंस है, फाइव फाइव डिफरेंस में आप लोग का ये सीरियल नंबर आगे बढ़ रहा है। उसी हिसाब से तेरह तेरह उन्नीस पच्चीस, देखिए इसमें आप लोग का छः का डिफरेंस है। उसी हिसाब से पंद्रह बाईस और उनतीस, इसमें आप लोग का सात का डिफरेंस है। तो अभी जो डिफरेंस सीरीज है वो आठ का चलेगा, सत्रह, उसके बाद आप लोग का पच्चीस, उसके बाद आप लोग का थर्टी थ्री, यही डिफरेंस में आप लोग का चलेगा, ये एट डिफरेंस चलेगा। तो यही कंडीशन में आप लोग का यहीं पर देख सकते हैं कि यहीं पर जो मिसिंग नंबर है आप लोग का क्या होगा। तो मिसिंग नंबर जो है ये आप लोग का यहीं पर देखिए क्या हो सकता है मिसिंग नंबर, आप लोग इसको कमेंट्स में बता सकते हैं। ऐसे ही आप लोग का सीरीज आएगा, ये सीरीज को आप लोग को देखना पड़ेगा, उसी हिसाब से आप लोग को आगे चलना पड़ेगा। तो यही सीरीज देख के आप लोग बताइए, कमेंट्स में बताइए। ऐसे ही आप लोग जब एग्जाम के लिए प्रिपरेशन किए होंगे, इसी टाइप का क्वेश्चन आप लोग सॉल्व किए होंगे। तो चलिए इसका आंसर आप लोग कमेंट्स में बताइए। नेक्स्ट चलते हैं, which of the following is to be maintained for reduction foul smell. Which of the following is to be maintained for reduction of foul smell. तो देखिए फाउल स्मेल आप लोग का रिडक्शन करने के लिए, निकालने के लिए, घटाने के लिए क्या चीज़ यूज किया जाता है। तो जब भी आप लोग का जो बैड स्मेल होगा, फाउल स्मेल होगा, उसको निकालने के लिए आप लोग क्या क्या यूज करते हैं। Functioning of exhaust fan, exhaust fan लगा के आप लोग जो बैड स्मेल है, गंदा स्मेल है, उसको आप लोग दूर कर सकते हैं। Provision of venturi arrangement, venturi arrangement करके आप लोग जो फाउल स्मेल है निकाल सकते हैं। जैसे कि अभी देखा जा रहा है आप लोग का बायो टॉयलेट में देखिए अंडर फ्रेम में वेंचुरी आप लोग का वेल्डिंग करके आप लोग का फिट किया जा रहा है, ताकि आप लोग का टॉयलेट का जो बदबू है, बैड स्मेल है, उसको निकाल, निकाला जा सके। उसके बाद प्रेशराइज फ्लशिंग सिस्टम, इसमें भी आप लोग जो भी वेस्ट मटेरियल है, जो भी आप लोग का गंदगी है, जो भी टॉयलेट गए हैं, वो पर्सन को आप लोग प्रेशराइज फ्लशिंग सिस्टम के माध्यम से उसको हटा सकते हैं। तो यहीं पर हो जाएगा आप लोग का all of the above, option D के साथ चलिए। Maximum speed of LHB design coach, LHB design coach का maximum speed 160 K M P H, option B के साथ चलिए। Traction centre is available in, traction centre LHB bogie में रहता है, तो आप लोग का एक कोच में दो के संख्या में ट्रैक्शन सेंटर रहेगा। उसी हिसाब से आप लोग का आईसीएफ कोच में हम लोग इसको सेंटर पिवट बोलते हैं, जस्ट नाम चेंज हुआ है। Transition CBC coupler in LHB coach is fitted in, ये देखिए आप लोग का ट्रांजिशन सीबीसी कपलर यहीं पर पूछ रहा है, तो कहाँ पर देखा जाता है? ये आप लोग का L W L R R M में देखा जाता है, जिसमें आप लोग का जैसे कि टीसी कपलिंग होता है, टीसी कपलिंग में आप लोग का सीबीसी कपलिंग रहेगा, स्क्रू कपलिंग रहेगा और आप लोग का साइड बफर रहेगा। तो इसमें आप लोग का एलएचबी कोच में ट्रापिजोडियल शेप का बफर रहता है, याद रखिए। तो यही अरेंजमेंट जो रहता है, ये अरेंजमेंट को हम लोग ट्रांजिशन कपलिंग या टीसी कपलिंग बोलते हैं। Which of the following is used for cutting stainless steel coaches. ये देखिए स्टेनलेस स्टील आप लोग का स्टील कोचेस को कटिंग करने के लिए, स्टेनलेस स्टील प्लेट को कट करने के लिए प्लाज्मा आर्क कटिंग यूज किया जाता है। ऑप्शन डी के साथ चलिए। What is the full name of TPE connector? TPE connector जो होता है ये थर्मोप्लास्टिक इलास्टोमेरिक मटेरियल से तैयार होता है, तो इसका फुल फॉर्म है थर्मोप्लास्टिक इलास्टोमर। इसका आप लोग का जो फुल फॉर्म होता है, फुल नेम होता है थर्मोप्लास्टिक इलास्टोमर। तो आप लोग ऑप्शन बी के साथ चलिए, thermoplastic elastomeric material. Position of NRV in air brake system. Air brake system में एनआरवी आप लोग का एफपी लाइन के साथ रहता है, याद रखिए। जैसे कि आप लोग का ये बी, आप लोग का एफपी मेन पाइप हो गया, यहीं से आप लोग का ब्रांच होगा, ब्रांच होके आप लोग का आइसोलेटिंग कॉक रहेगा, उसके बाद आप लोग का डाट कलेक्टर रहेगा, डाट कलेक्टर के बाद आप लोग का एनआरवी रहेगा, एनआरवी के बाद आप लोग का ऑक्सिलरी रिजर्वर रहता है। तो इसी हिसाब से ये देखिए आप लोग का एफपी का ब्रांच पाइप में ये या एफपी लाइन में ही एनआरवी नॉन रिटर्न वाल्व या चेक वाल्व प्रोवाइड किया जाता है।
Minimum shop issue size of ICF solid wheel, ICF solid wheel का मिनिमम आप लोग का shop issue size 837 M M, हालांकि ये अभी 834 एम एम, ये भी देखिए ये भी ऑप्शन में रहता है लेकिन ऑप्शन में है नहीं, इसीलिए आप लोग का सही आंसर 837 एम एम, इसको याद रखिए। Cut off angle cock can be fitted to, cut off angle cock हम लोग बी पी एफ पी दोनों में ही फिट करते हैं, ब्रेक पाइप फीड पाइप में। The code of vestibule self generated air condition two tier coach, ये देखिए यहीं पर पूछ रहा है आप लोग का the code of vestibule self generated, the code of vestibule self generated air condition two tier coach, तो ये हो जाएगा आप लोग का W A C C W हो जाएगा। तो आप लोग जो डब्लू होता है, डब्लू जो होता है वेस्टिबुल हम लोग बोलते हैं, डब्लू फॉर वेस्टिबुल हो जाता है। इसके बाद देखिए self generating, G for self generating हो गया, फिर ए सी हो गया आप लोग का एयर कंडीशन, फिर आप लोग का टू टायर हो गया सी डब्लू, सी डब्लू हो गया टू टायर। इसी हिसाब से आप लोग का W G A C C W ये हो जाएगा आप लोग का vestibule self generated air condition two tier coach. During brake application air flow from, जब भी ब्रेक एप्लीकेशन होगा, ब्रेक एप्लीकेशन होने से आप लोग का एयर का कनेक्शन ब्रेक सिलेंडर के साथ कनेक्ट हो जाता है, तो ऑप्शन ए के साथ चलिए। What is the function of dart collector, ये देखिए डार्ट कलेक्टर का फंक्शन पूछा है, ये क्या करता है, जो आप लोग का कंप्रेस्ड एयर को क्लीन करके आगे की तरफ ये भेजता है, एनआरवी के माध्यम से ये आप लोग का एयर को भेजता है। ये आप लोग का डार्ट कलेक्टर क्लीन होके ये डीवी के तरफ जाता है। What is the time limit of APL under DAR, time limit इसमें दिया जाता है। आप लोग जब भी कोई आप लोग को पेनल्टी इशू होता है तो आप लोग को बराबर आप लोग को सुविधा दिया जाता है कि आप लोग इसका अगेंस्ट में अपील कीजिए। जो डिसिप्लिन एंड एपीएल रूल के अंतर्गत जो अपील करने का आप लोग का सीमा होता है, टाइम होता है, ये 45 डेज होता है। ऑप्शन ए के साथ चलिए। Thickness of side wall sheet of LHB coach, LHB coach का साइड वॉल सीट का यहीं पर थिकनेस पूछ रहा है, तो साइड वॉल का थिकनेस जो होता है ये टू एम एम का होता है, और इसमें जो आप लोग का मटेरियल यूज होता है, कौन सा मटेरियल से साइड वॉल एंड वॉल आप लोग का मैन्युफैक्चरिंग होता है, ये होता है ferritic steel.
जिसको कि S S four zero nine M भी बोला जाता है, ये भी याद रखिए। Dash conduct rule is about consumption of intoxicating drinks and drugs. देखिए रेलवे सर्विस कंडक्ट रूल जो होता है इसके अंतर्गत कौन सा रूल है जो कि आप लोग का नशीली, आप लोग का ड्रिंक, नशीले ड्रिंक या नशीली दवाओं का सेवन को मना करता है, रेस्ट्रिक्ट करता है। कौन सा ऐसा रूल है जिसमें कि आप लोग इंटॉक्सिकेटिंग ड्रिंक्स एंड ड्रग्स नहीं ले सकते हैं? तो ये आप लोग का रूल 22 है। इसके अंतर्गत आप लोग नशीले ड्रिंक या नशीले दवा का आप लोग सेवन नहीं कर सकते हैं। In air brake system brake should apply when the rate of drop of pressure in BP is. Air brake system में ब्रेक अप्लाई हो जाएगा पूछ रहा है, तो कितना रेट से प्रेशर आप लोग ड्रॉप करेंगे बीपी प्रेशर, तब जाके आप लोग का ब्रेक अप्लाई होगा। तो यहीं पर आप लोग का डायरेक्ट क्वेश्चन है, इनडायरेक्टली इसको घुमा के पूछा है कि आप लोग का क्या है, यहीं पर सेंसिटिविटी टेस्ट पूछा है जो कि आप लोग का zero six K G per centimetre square in six second. आप लोग बीपी प्रेशर ड्रॉप करेंगे, बीपी प्रेशर ड्रॉप करेंगे zero point six K G per centimetre square, कितना टाइम के लिए, छः सेकंड के लिए। तो इसमें आप लोग का brake should apply, brake apply हो जाना चाहिए, जिसको कि हम लोग सेंसिटिविटी टेस्ट बोलते हैं, ये भी याद रखिए। उसी हिसाब से आप लोग का अगर बीपी प्रेशर ड्रॉप करेंगे, बीपी ड्रॉप करेंगे, आप लोग का कौन सा दर से, कौन सा रेट से ड्रॉप करेंगे, zero point three K G per centimetre square. ये अगर 60 सेकंड के लिए आप लोग ड्रॉप करेंगे तो brake should not apply, brake not apply, brake नहीं लगना चाहिए, जिसको कि हम लोग इनसेंसिटिविटी टेस्ट बोलते हैं। Dash form is used for appointment of presenting officer. Presenting officer appointment के लिए, नियुक्ति के लिए कौन सा फॉर्म यूज किया जाता है? तो ये होता है आप लोग का एस एफ एट होता है। उस हिसाब से एस एफ सेवन जो है appointment of inquiry officer E O के लिए, इंक्वायरी ऑफिसर नियुक्ति के लिए एस एफ सेवन यूज किया जाता है। उसी हिसाब से जो एस एफ टेन है ये आप लोग का disciplinary action in common proceeding, ये होता है आप लोग का disciplinary action in common proceeding.
Disciplinary action in common proceeding यही चीज़ के लिए यूज होता है। सामान्य कार्रवाई में अनुशासनात्मक कार्रवाई के लिए ये यूज किया जाता है। आप लोग का ये होता है disciplinary action in common proceeding. और एस एफ टू जो होता है ये होता है डीम सस्पेंशन। कोई भी रेलवे एम्प्लॉई 48 आवर से ज़्यादा अगर पुलिस कस्टडी में रह जाता है तो उसको एस एफ टू इशू कर दिया जाता है। What is the use of flashback arrester in gas cutting operation? Gas cutting operation में गैस लाइट टॉर्च में आप लोग का जो यूज किया जाता है फ्लैशबैक अरेस्टर, तो ये पूछ रहा है कि इसका यूज किया है फ्लैश, फ्लैशबैक अरेस्टर जो वेल्डिंग टॉर्च में, गैस कटिंग टॉर्च में आप लोग का यूज होता है। इसका काम होता है to prevent the back flow of the gases and flame into the gas supply. ये क्या करता है आप लोग का, ये बैक फ्लो जो होता है उसको प्रिवेंट करता है। To prevent the back flow of gases and flame, gas और फ्लेम का बैक फ्लो को ये रोकता है, प्रिवेंट करता है। इसीलिए आप लोग का फ्लैशबैक अरेस्टर वेल्डिंग टॉर्च में, कटिंग टॉर्च में यूज होता है। तो ऑप्शन सी के साथ चलिए। One coat DFT dash microns thickness of red oxide zinc chromate primer should be applied during A schedule of paint. जब भी ए शेड्यूल करते हैं, पेंट जो होता है, पेंटिंग होता है कोच में, ए शेड्यूल पेंट में आप लोग का जो जिंक क्रोमेट प्राइमर अप्लाई किया जाता है, red oxide zinc chromate primer coach body में अप्लाई किया जाता है, तो इसका आप लोग का जो डीएफटी ड्राई फिल्म थिकनेस जो होता है, डीएफटी पूर्ण रूप होता है ड्राई फिल्म थिकनेस, तो ये कितना माइक्रॉन का आप लोग का प्राइमर लगाया जाता है, तो यहीं पर हो जाएगा ये 25 माइक्रॉन। इसका जो डीएफटी होता है, ड्राई, ड्राई फिल्म थिकनेस होता है 25 माइक्रॉन्स। इसी आप लोग का इसी का ही coating red oxide zinc chromate primer coach body में अप्लाई किया जाता है ए शेड्यूल के दौरान। ऑप्शन डी के साथ चलिए। यहीं पर देखिए एक मैथ का क्वेश्चन है, X is to is to Y is equal to three is to five, find the ratio of three x plus four Y is to eight x plus five Y. तो यहीं पर आप लोग का सिंपल दे दिया, एक्स और वाई का वैल्यू दे दिया है, इसका रेशो दे दिया है, अनुपात दे दिया है, उसी हिसाब से आप लोग का सिंपल ये मैथ है, इसको आप लोग निकाल सकते हैं। जैसे कि यहीं पर क्वेश्चन में देखेंगे तो यहीं पर देखिए एक्स का वैल्यू दे दिया है, और आप लोग का वाई का भी वैल्यू दे दिया है, एक्स, एक्स और वाई का वैल्यू दे दिया है। इसी हिसाब से यहीं पर आप लोग पहले इसका वैल्यू निकाल लीजिए, three x plus four y का। Three x plus four y का आप लोग वैल्यू निकालेंगे तो यहीं पर आप लोग का three x plus four y आप लोग का यहीं पर देखिए ट्वेंटी नाइन हो जा रहा है। इसी हिसाब से आप लोग eight x plus five y निकाल सकते हैं। जस्ट एक्स और वाई का वैल्यू को पुट कर दीजिए तो आप लोग का ये वैल्यू निकल जाएगा। उसके बाद अनुपात आप लोग निकाल सकते हैं। ये देखिए यहीं पर eight x plus five y का वैल्यू फोर्टी नाइन निकल गया और three x plus four y का वैल्यू ट्वेंटी नाइन निकल गया। तो इसमें आप लोग इसका अनुपात निकाल सकते हैं। तो ये हो जाएगा आप लोग का twenty nine is to forty nine हो जाएगा, जो कि ऑप्शन ये देखिए डी में है। The function of earthing device is, earthing device जो एल एच बी कोच में यूज होता है इसका काम क्या होता है? To protect C T R B. C T R B cartridge taper roller bearing, bearing को ही ये प्रोटेक्ट करता है, इसीलिए आप लोग का earthing device L H B coach में लगाया जाता है। तो ऑप्शन ए के साथ चलिए। Clearance between two mating parts is measured by, दो मेटिंग पार्ट के बीच में क्लियरेंस हम लोग मेजर करने के लिए फीलर गेज यूज करते हैं। ऑप्शन सी के साथ चलिए। The ultimate authority to accept a rejection of material, यहीं पर देखिए आप लोग का फाइनल अथॉरिटी कौन होते हैं, मटेरियल को एक्सेप्ट करें या रिजेक्ट करें, इसके लिए फाइनल अथॉरिटी जो होते हैं कंसाइनी होते हैं। तो कंसाइनी जो खरीदार होता है या रिसीवर होता है, यही फाइनल अथॉरिटी होता है कि मटेरियल को वो एक्सेप्ट करे या रिजेक्ट करें। PSC is to be issued for the item required to be purchased from. PSC का आप लोग का फुल फॉर्म भी आता है, पूर्ण रूप आता है, प्रोप्राइटरी आर्टिकल सर्टिफिकेट होता है, इसका पूर्ण रूप होता है प्रोप्राइटरी आर्टिकल सर्टिफिकेट। ये यूजर्स डिपार्टमेंट के तो, अ, तरफ से ये इसको इशू किया जाता है। ये आप लोग का nominated single firm single tender के माध्यम से ही परचेज किया जाता है। पीएससी जो आइटम होता है उसके लिए नॉमिनेटेड फार्म रहता है, तो ये सिंगल फार्म से ही इसको परचेज किया जाता है। ऑप्शन ए के साथ चलिए।
Which is not a non destructive test, यहीं पर पूछ रहे हैं कौन सा नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट नहीं है पूछ रहा है। तो जैसे कि ये देखिए यूएसटी जो है ये एनडीटी है, नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट है। डीपीटी जो है ये भी नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट है। उसके बाद ये देखिए जैगलो टेस्ट, ये भी एनडीटी है। लेकिन आप लोग का जो कंप्रेशन टेस्ट है ये एनडीटी टेस्ट नहीं है, नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट नहीं है कंप्रेशन टेस्ट। तो आप लोग ऑप्शन सी के साथ चलिए, जो कंप्रेशन टेस्ट है ये आप लोग का नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट नहीं है। Curtains and rexine sheets provided on LHB coaches are, LHB coach में जो भी कर्टन्स, पर्दा या रेक्सिन सीट, सीट में आप लोग का यूज किया जा रहा है, ये आप लोग का क्या चीज़ होता है, ये फायर रिटार्डेंट होता है, ये होता है fire retardant. Dump valve is fitted between, LHB coach में आप लोग का जो डंप वाल्व यूज होता है, ये डंप वाल्व आप लोग का डीवी एंड ब्रेक सिलेंडर यही बीच में ये फिट होता है डंप वाल्व। डंप वाल्व जो आप लोग का फिट होता है डीवी और आप लोग का ब्रेक सिलेंडर के बीच में ही ये फिट होता है। तो ऑप्शन देखिए यहीं पर आप लोग का ऑप्शन डी के साथ चलिए। In screw jack dash thread are use, screw jack में स्क्वायर थ्रेड यूज किया जाता है। A micrometer screw gauge has 50 divisions on its circular scale and pitch of the screw is 1 mm. What is the least count of the micrometer? Micrometer का या स्क्रू गेज का यहीं पर आप लोग को लीस्ट काउंट एलसी निकालने के लिए बोला है, जिसमें कि आप लोग का इसका सर्कुलर स्केल में 50 डिवीजन है और इसका पिच जो है आप लोग का 1 एम एम है। तो पिच क्या होता है, ये आप लोग का distance between two consecutive thread होता है। तो यहीं पर पिच आप लोग का दिया है 1 एम एम और डिवीजन दिया है सर्कुलर स्केल में 50 डिवीजन है। तो इसी टाइप का जो माइक्रोमीटर है इसमें लीस्ट काउंट कितना होगा, तो इसका आप लोग का सिंपल एक फार्मूला है, लीस्ट काउंट एलसी का फार्मूला है, यहीं पर देख लीजिए, pitch by total number of circular division, total number of division Total number of division on its circular scale, आप लोग का पिच दिया हुआ है और आप लोग का टोटल डिवीजन जो है सर्कुलर स्केल में ये भी दिया हुआ है। तो पिच यहीं पर वन एम एम है, वन बाय टोटल आप लोग का जो डिवीजन है सर्कुलर स्केल में फिफ्टी है, तो one by fifty zero point zero two M M. तो यहीं पर देखिए ऐसा ऑप्शन आप लोग का कहाँ पर है, ये ऑप्शन ए पर है। तो इसी टाइप का माइक्रोमीटर जिसमें कि आप लोग का सर्कुलर स्केल में फिफ्टी डिवीजन होगा और पिच होगा वन एम एम होगा, तो इसका एल सी जो हो जाएगा, लीस्ट काउंट जो हो जाएगा zero point zero two M M. इसी टाइप का आप लोग का वर्नियर कैलिपर में आप लोग का जो लीस्ट काउंट है इसका भी formula one, one main scale division to one V S D होता है, ये भी याद रखिए। नेक्स्ट चलते हैं, Lakshadweep comes under dash region. ये देखिए राजभाषा का क्वेश्चन आ गया। लक्षद्वीप जो होता है रीजियन सी में होता है, ग क्षेत्र में होता है। Which document does not come under section three three of official language act. Official language act में जो आप लोग का सेक्शन धारा थ्री थ्री है, यहीं पर आप लोग का जो चार ऑप्शन दिया गया है इसमें से कौन सा डॉक्यूमेंट इसमें शामिल नहीं है, इसका अंतर्गत आता नहीं है। यहीं पर देखिए एग्रीमेंट जो ये आप लोग का डॉक्यूमेंट आएगा, टेंडर नोटिस भी आएगा, जनरल ऑर्डर भी आएगा, लेकिन आप लोग का सर्विस रिकॉर्ड इसमें शामिल नहीं है। तो ऑप्शन डी के साथ चलिए। Who is the chairman of zonal official language implementation committee? Zonal स्तर पर, जोन स्तर पर जीएम साहब हो जाएंगे, चेयरमैन जो होंगे जीएम साहब हो जाएंगे, और जो सेक्रेटरी रहेंगे PCPO, principal chief personnel officer.
Write the Hindi version of immediate. Immediate का हिंदी वर्सन पूछा है, हिंदी में मीनिंग पूछा है, तो ये इमीडिएट का आप लोग का हो जाएगा तत्काल हो जाएगा। ऑप्शन बी के साथ चलिए। Who prepares the annual programme on official language? राजभाषा पर आप लोग का वार्षिक कार्यक्रम कौन तैयार करता है? ये तैयार करता है गृह मंत्रालय, होम मिनिस्ट्री तैयार करता है annual programme on official language. Who is the chairperson of Central Hindi Committee? केंद्रीय हिंदी समिति के अध्यक्ष कौन होते हैं? प्रधानमंत्री जी, prime minister. What is the percentage of grade marks given to non Hindi speaking employee who is participating in Hindi essay allocution and noting and drafting competition? Non Hindi भाषा आप लोग का एम्प्लॉय के लिए यहीं पर ग्रेस मार्क दिया जाता है ये कंपटीशन में भाग लेने के लिए। हिंदी ऐसे हो गया, एलोकेशन हो गया, नोटिंग, ड्राफ्टिंग, ये सब कंपटीशन में भाग लेने के लिए जो नॉन हिंदी भाषा वाले एम्प्लॉय हैं उनको कुछ ग्रेस मार्क दिया जाता है। तो वो ग्रेस मार्क कितना होता है? वो ग्रेस मार्क आप लोग का होता है ten percent of the total marks obtain. ये टेन परसेंट होता है टोटल मार्क जितना ऑब्टेन किए हैं इसका टेन मार्क्स ग्रेस दिया जाता है अगर कोई नॉन हिंदी भाषी वाले एम्प्लॉई हैं जो कि Hindi essay, elocution, noting, drafting competition में भाग लेते हैं। ऑप्शन बी के साथ चलिए। When was the official language act 1963 passed? राजभाषा यहीं पर आप लोग का अधिनियम पूछ रहा है। राजभाषा अधिनियम 1963 कब पारित हुआ है? 10 मई उन्नीस सौ तिरसठ को। ऑप्शन ए के साथ चलिए। The Central Hindi Committee comes under which ministry? Central Hindi Committee जो होता है, केंद्रीय हिंदी समिति, ये आप लोग का गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। ऑप्शन ए के साथ चलिए। When was the decision taken to make Hindi language as official language? Hindi को ऑफिशियल लैंग्वेज के तौर पर लेने के लिए डिसीजन कब किया गया था? हिंदी को राजभाषा बनाने के लिए आप लोग का डिसीजन जो लिया गया था चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को, और इसी दिन को ही हर एक साल हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है चौदह सितंबर को। तो ऑप्शन बी के साथ चलिए। तो चलिए फ्रेंड्स, यहीं पर TIRUPATI CARRIAGE REPAIR WORKSHOP का क्वेश्चन पेपर ख़त्म हो रहा है। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक्स कीजिए, आप लोग का फ्रेंड सर्किल में इसको शेयर कीजिए। अगर क्वेश्चन रिलेटेड कोई भी मैटर है, पीडीएफ रिलेटेड कोई भी मैटर है तो आप लोग यही नंबर पर संपर्क कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। नंबर नोट डाउन कर लीजिए, तो चलिए फ्रेंड्स, ऐसे ही जानकारी वीडियो के लिए चैनल के साथ बने रहिए। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो का इंतजार कीजिए। जय हिंद दोस्तों।